जार्खंड की हेमन सरकार चौतरफा दबाव जेल रही है। एक और E.D. लगातार हेमन सरकार पर दबाव बनाए हुए तो वहीं दूसरी और जार्खंड शिक्षाय एवन शिक्षक हित के विभिन विशव का निश्पादन नहीं होने पर अखिल जार्खंड प्रात्मिक शिक् की सब्सक्राय गाडीयों में रवाना हुए लणबाद से दो बड़ी बस 30 चोटी बड़ी गाडियां और ज्बाता मिसंग सवार और कर कारीब 500 शे शॉकी संक्षामें प्रात्मिक शिक्षक राची के लिए रवाना हुए वहीं मोराबादी में हजारों की संख्या में प्रात्मिक शिक्षक संग जुटा और बुख्यमंत्री आवास धेरने का कदम बढ़ाया तो पुलिस ने प्रिकेटिंग करके वही रोग दिया आए चुनते हैं क्या है इनकी मांगे हम लोगों के मांग फूरा नहीं कुछ आजवासन मिलेंगे अब तक हम लोग यहां पर डाटे रहेंगे हम सभी सिक्षक हम सभी सिक्षक आज उनेश नमोंबर 2022 तो माननी राची में माननी मुक्त मंत्री जी से चार सुत्री मांग को लेकर उनके आवास पर मिलने आये हैं और हम लोग चाहते हैं कि हमारी बारता उनके साथ हो ताकि हम लोग अपने पूरी उर्जा के साथ बच्चों के भी सिक्षान पठन पठन कर सके हमारी चार मांगे मुख्यता एमे सीपी ग्रेट वेतन में भी संगती गर सक्षनिक और अंतरचिला स्थानांत्रन है और हम इसी उमीद और आसा के साथ हैं अगर हमारी बारता विफल होती है हमारी मांगे मांगी नहीं जाती है तो हम 17 तिसंबर 2022 से अनिस्चित कालिन हर्दाल पर जाएगे अभी हम लोग मुख्यमंत्री आवास घेरने घेराओं के लिए करज करमत था हम लोग वहां जा रहे ते ल लेकिन बीच में हैboarding दुआर हम लोग को रोक तीआ किया है लेकिन सरकार द्वारा परतिनिधी के द्वारा यहां संदेश कि हम लोग बारता के लिए बुलाए जा रहे हैं अगर बारता के लिए बारता असफल होती है तो ठीक है नहीं तो हम लोग आमरण अर्सन पर जाएंगे यह जो है जुलूश प्रात्म अखिल धारकन प्रात्मी सीखत संके तत्वधार में आयुद किया गया है और इसका हम सिक्षकों को कई मांग हैं जिन में जो है में सीपी हम लोग से को नहीं मिला अभी तक 16 साल गुजर गया हम लोग को गैर सक्षिनी कार्ज में लगा दिया जा आज सेक्षिनी कार्ज छोड़तर से भी कार्जू को हम लोग करवाय जाता है और इसके बाद हम लोग मर्दोसा रोपन होता है कि शिक्षक नहीं पढ़ाते हैं इसके अलावा जिला अथान अंतरन की समस्या है बहुत से शिक्षक है बहुत दूसरे जिले में है जिनको वीमा अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले